जारखन हाई कोट से नियोजन निती रद होने के बाद जारखन के अभ्यर्थियों में उबाल साफ तौर पर देखने को मिल रहा है क्योंकि लगतार जो अभ्यर्थी है वो तैयारियों में जुट चुके थे लेकिन जिस तरीके से नियोजन निती 2021 रद कर दी गई है उससे कई न्यूकतिया भी रद हो गई और ऐसे में छात्रों का सिर्फ एक ही सवाल है कि आखिर अब हमारा जार्खन में क्या होगा इस वक्त जार्खन के कुछ अभ्यर्थी हमारे साथ मौजूद है उनसे बात करते हैं जानने की कोशिश करते हैं कि नियोजन निती 2021 रद हो चुका है क्या कुछ विकल्प आप लोगों नहीं सोचा कुछ विकल्प है आप लोगों के पास अब पहली बात तो यह जो हमारा नियोजन निती बना हुआ था हमंद सरकार द्वारा वो सिर्फ हमंद सरकार को ही पता था कि वो वैधानिक तरीके से बना हुआ है लेकिन यहां जार्खन के हर एक बच्चे-बच्चे को पता था कि वो आस्वैधानिक है और दस महीना पहले साल बना हुआ था जो कि सिर्फ समय बरबाद गिया और उसके बीच में कोई मतलब बहुत सारा यहां बताया गया कि वह असवनद्हानिक है लेकिन फोर हुआ हीने और कोई सुधार नहीं होने के वज़ा से यहां सिरफ हम लोग का समय सीर बरबाद हख और कुछ नहीं हुआ कि अगर सरकार सुप्रीम कोड जाती है तो हम लोग उगर प्रदर्शन करेंगे अब याचना नहीं अपरण होगा जीवन जाय की मरण होगा से बहुत बार कहा है कि सब्हाल किया है। अब जो है अगर सरकार सुप्रीम कोड जाती है तो उग्रप्रदर्सन किया जाएगा और क्या बोलता है सिक्षामंत्री कि उम्री खत्म हो जा रहा तो हो जाने दिजिए नए आएंगे 2015 से लेके 2022 को लेके आना यहां तक किसकी क्या गलती है या भाजपा के हो या फिर जहांवों के हो या कोई भी सरकार हो केवल अपना मतलब देखती है यह 2024 का अभी सही तैयारी कर लिये हैं सिंपल सब्दों में समझिये अगर सब लोग को यहां पर रोजगार मिल जाएगा तो क्या बोलता है उसको पंप्लेट कौन चिपकाएगा पूल पर कौन चढ़ेगा जंडा कौन उठाएगा तो यह जंडा उठवाने के लिए तैयारी कि दी गई है राजसरकार लगतार यह कहते वे भी नजर आ रहे थे कि जो जार्खंट से 10th और 12 किये हैं वही सिर्फ जार्खंट में सरकारी नौकरी में भाग ले सकते हैं अब हाई कोट की ओर से तो आप लोगों को निरनय पता ही है तो 10th और 12 का जहां तक बात अगर हाई हैंगे भी तौष और इतनी मोटी रेकम अगर सुप्रीम कोट में जाएंगे तो मोटी रेकम और पढ़ने के लिए रखेंगे तो यह टााइम और पैसा जो जा जाएगा पैसा जा round है हमारी इस पैसा जा रहा है तो यह इतना मोटा मोटा हम खर्जा करेंग तो यह घुर्ष खुद बखुद आप खुद जब वर्डिक्ट पढ़िएगा जो वर्डिक्ट आया हुआ है उसमें एक भी पॉइंट जो दिया गया है तरक दिया गया है उससे हाई कोड जो है सहमत नहीं है तो आप सुप्रीम कोड में जाके चीछा लेजर काये करना चाहते हैं यहीं पर सु संशे के बादल है क्या लगता है क्या कुछ होगा क्योंकि यहां पर सरकार कह रहे हैं विचार विमर्स करेगी और उसके बाद सुप्रीम कोड का दरवाजा खटकटाएगी यानि कि अब कानूनी लड़ाई इसमें लड़ी जाएगी जी यह सरकार की लापरवाही होगी अग जनता को बुडवग बना रहे हैं और जहारखंड की जनता जहारखंड का जो छात्र है वह जाग चुका है अब सरको परांदोलन होगा इसके अलावा कुछ नहीं है और हम यह कहना चाह रहे हैं कि हमांत्री गण हमारे यहां बनाए गए इसका सरासर जो जिम्मेवार हैं हमा खड़ा होना चाहिए हर हालत में और हम यह कहना चाहेंगे कि हर हाल में हर हाल में जो सरकार है वो अगर सुप्रीम कोट जा रही है तो यह सिर्फ और सिर्फ बेवकूप बनाने का एक सर्यंत्र है सरकार द्वारा अच्छा मंतरी लगतार बयान भी दे रहे हैं उनका कहना है कि अगर उम्र आप लोगों की चली जाती है तो कई नहीं लोग आएंगे उन लोगों के साथ निवेदान करते हैं कि लटपड बयान मत दें क्योंकि नवयुवक का खुन ऐसे भी करम होता है और यह लोग जो बता सुप्रीम कोट जाएंगे तो सुप्रीम कोट जाने का इनका कोई रास्ता ही नहीं बचा है और यह युवक के आँख में दूल जोक रहे हैं तो अगर यह सुप्रीम कोट जाएंगे यहां बहुत बड़ा लाइब प्रोटेस्ट होगा यह अप लेख लिए उस सोचों भी न करेंगे चुकि यह लगतार कह रहे हैं कि अब तमाम जो परिक्षाएं हैं उस पे संसे के बादल अब मंडरा रहे हैं और देखना अब यही होगा कि न्यूजन निति को लेकर क्या कुछ सरकार की ओर से ठोस कदम उठाया जाता है कैमरा परसन संजे के साथ करिश्मा से ना न जो तरलेंग का जारखन में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाप का आनुपम अमसर संपर्क करें माकामा ख्या धार्मिक रेली आत्रा केसरी नर्सिंग हों तहला तला पिसका मोड राची